मैं खराब फोटोग्राफ वाली फ़ाइल ओपन करता हूँ। किसी भी फोटोग्राफ पर काम करना शुरू करने से पहले उसकी कॉपी बना लेना हमेशा अच्छा रहता है, ताकि ज़रूरत पड़ने पर आपके पास मूल फ़ोटो मौजूद रहें। कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जे दबाकर हम लेयर को डुप्लीकेट कर सकते हैं और उसे ओल्ड मैन नाम दे सकते हैं। फोटोग्राफ साफ़ नहीं है और काला भी है। मैं इसे ब्राइट करने के लिए कर्व्स एडजस्ट कर सकता हूँ। मैं इस रंग से अभी भी संतुष्ट नहीं हूँ। मैं यू अथवा सैचुरेशन टूल पर जाऊँगा और फोटोग्राफ के रंग एडजस्ट करूँगा। मुझे ये भी देखना पड़ेगा कि ये फोटोग्राफ आरजीबी मोड में है या नहीं। ये मोड डिफ़ॉल्ट मोड है, जिसे उच्च गुणवत्ता वाले फोटोग्राफ्स में इस्तेमाल किया जाता है और इसमें कई लाख रंग डिस्प्ले करने की क्षमता होती है। अब जब मैंने बुनियादी सेटिंग्स बदल ली हैं, तो आइए फोटोग्राफ को रिस्टोर करना शुरू करें। आइए बुज़ुर्ग आदमी के पीछे वाली दीवार से शुरुआत करते हैं। इस हिस्से या पैच को टचअप करने के लिए मैं क्लोन स्टैम्प टूल का इस्तेमाल करूँगा। सैंपल को कॉपी करने के लिए मैं कीबोर्ड से ऑल्ट की दबाऊँगा और उसे इस पेज पर पेस्ट कर दूँगा। मैं कर्सर को खराब हिस्से पर ड्रैग करता हूँ। क्या आप देख रहे हैं कि खराब हिस्सा ठीक होता जा रहा है? दीवार लगभग ठीक होने तक मैं ऐसा करता रहूँगा। क्या आपको फोटोग्राफ के ऊपरी कोने में ये लकीर दिख रही है? यहाँ पर दीवार खत्म होती है। अब मैं इस हिस्से को टचअप करने वाला हूँ। इसके बाद मैं गुलाबी पगड़ी को रिस्टोर करूँगा। काम करने के लिए ये इमेज थोड़ी छोटी है। मैं पगड़ी के आसपास वाले हिस्से को बड़ा करता हूँ। अच्छी तरह ब्लेंड करने के लिए मैं ओपेसिटी और फ्लो को थोड़ा बदलता हूँ। पगड़ी को ध्यान से देखने पर आपको पता चलेगा कि पगड़ी में अलग अलग शेड्स हैं।
मैं पगड़ी के शेड्स को सिलेक्ट करता रहूँगा और खराब हिस्सों को रिस्टोर करने के लिए मैं पहले की तरह क्लोन स्टैम्प टूल का इस्तेमाल करूँगा। अगला चरण खराब फोटोग्राफ के दोनों टुकड़ों को मिलाने का है। इसके लिए मैं पॉलीगोनल लासो टूल चुनूँगा और फोटोग्राफ के खराब हिस्से सिलेक्ट करूँगा। मूव टूल की सहायता से मैं खराब हिस्से को दूसरे आधे भाग के पास तब तक लाऊँगा जब तक दोनों टुकड़े मिल न जाएँ। देखिए, दोनों टुकड़े एक साथ रखे गए हैं। उसके बाद मैं कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी दबाकर फोटोग्राफ को डिसलेक्ट करूँगा। अब जब दोनों टुकड़े मिल गए हैं, हम पगड़ी के अंदर रिस्टोर करने का काम जारी रखेंगे। इस बार मैं आपको एक नया टूल दिखाऊँगा। इसे हीलिंग ब्रश टूल कहते हैं। हीलिंग ब्रश टूल का इस्तेमाल खराब हिस्से को बदलने के लिए भी किया जाता है। ये सैंपल भाग के रंगों को मिला देता है, जिन्हें मैंने चुना है। आइए, मैं आपको इस टूल को इस्तेमाल करने का तरीका सिखाता हूँ। ये क्लोन टूल जैसा ही है। मैं एक सैंपल सिलेक्ट करूँगा, फिर खराब हिस्से पर जाऊँगा और उस पर क्लिक कर दूँगा। ये देखिए, मैंने ठीक भी कर दिया। ये बहुत आसान है है ना? आइए, पगड़ी वाला हिस्सा रिस्टोर होने तक इस टूल को इस्तेमाल करना जारी रखते हैं। मैं तस्वीर को उस हिस्से पर पैन करने के लिए हैंड टूल का इस्तेमाल करूँगा जिस पर मुझे काम करना है। देखिए, हमने पगड़ी रिस्टोर कर ली है। अगला चरण चेहरा रिस्टोर करने का है। आइए माथे से शुरुआत करें।
मैं क्लोन स्टैम्प टूल का इस्तेमाल करूँगा। क्या आप माथे पर ये शेडो देख सकते हैं? मुझे ये शेडिंग को मैच करनी है। इसलिए मैं ऐसे सैंपल का चयन करूँगा जो इस हिस्से से सबसे ज़्यादा मिलता जुलता हो। अब मैं क्लोन स्टैम्प टूल का इस्तेमाल करके इसी तरह से माथे की लकीर ठीक करूँगा। बेहतर फिनिश के लिए मैं ओपेसिटी बदल देता हूँ। मैं पूरी तस्वीर को गोल घुमाकर देख लेता हूँ कि रंग आपस में अच्छी तरह मिले हैं या नहीं। क्या आपको माथे पर यह काला धब्बा दिख रहा है? मैं क्लोन स्टैम्प टूल की मदद से इसे भी मिटा देता हूँ। देखिए, वह धब्बा अब गायब हो गया है। बुज़ुर्ग आदमी की बाईं आँख भी बिगड़ गई है। आइए इसे भी टचअप करें। दाईं आँख सही आकार में है, इसलिए मैं सिलेक्ट करूँगा। कॉपी करूँगा और दाईं आँख को बाईं आँख के ऊपर पेस्ट कर दूँगा। अब मैं एडिट, फिर ट्रांसफॉर्म, फिर फ्लिप हॉरिजॉन्टल इस्तेमाल करके फ्लिप करूँगा। उसके बाद न्यू लेयर की जगह को घुमाने के लिए मैं एडिट, फिर फ्री ट्रांसफॉर्म पर क्लिक करूँगा। आइए इस लेयर का नाम आई रख देते हैं। मैं ओपेसिटी कम करता हूँ। अब मैं आँख को न्यू लेयर के पीछे आदमी की खराब आँख वाले हिस्से पर अलाइन करता हूँ और फिर मैं ओपेसिटी बढ़ा देता हूँ।
मैं बदलावों को मंजूर करने के लिए एंटर पर क्लिक करता हूँ। देखिए, मैंने बुज़ुर्ग आदमी की बाईं आँख की रोशनी लौटा दी है। क्या आप यहाँ पर इन भागों को देख रहे हैं? इनको हटाना चाहिए। इसलिए मैं ऐड अ लेयर मास्क पर जा रहा हूँ। मैं जिन हिस्सों को हटाना चाहता हूँ, उन हिस्सों पर ब्रश घुमाता रहूँगा। जब तक मैं संतुष्ट नहीं हो जाता, तब तक ऐसा करता रहूँगा। यहाँ एक सुझाव है। काले और सफ़ेद के बीच फ्लिप करने के लिए आप अपनी उंगली कीबोर्ड एक्स की पर रखें। आपको जो चाहिए वह मिलने तक छोटे छोटे हिस्सों में आगे पीछे आना जाना हमेशा अच्छा रहता है। अब मैं आदमी की दाढ़ी भी एकदम उसी तरह ठीक करूँगा जैसे मैंने आँख ठीक की थी। आइए जल्दी से चरणों का दोहराव कर लेते हैं। मैं दाढ़ी का दायां हिस्सा कॉपी कर लेता हूँ और उसे बाईं ओर पेस्ट कर देता हूँ। मैं एडिट, फिर ट्रांसफॉर्म, फिर फ्लिप वर्टिकल पर क्लिक करता हूँ। ओह, माफ़ कीजिए, मुझे फोटोग्राफ को हॉरिजॉन्टली फ्लिप करना है। मैं फ्लिप को अंडू कर देता हूँ और एडिट, फिर ट्रांसफॉर्म, फिर फ्लिप हॉरिजॉन्टल पर क्लिक करता हूँ। मैं इस लेयर को बियर्ड के तौर पर रीनेम करता हूँ। अब इस नई एडिशन को अनुरूप बनाने के लिए मैं लेयर ओपेसिटी कम कर देता हूँ और उसे उचित स्थान पर रखता हूँ। मैं वार्प टूल का इस्तेमाल करके इस अलाइनमेंट को फाइन ट्यून करता हूँ। आप इसे एडिट फिर ट्रांसफॉर्म पर लोकेट कर सकते हैं। अब मैं आपको वार्प टूल के बारे में बताता हूँ। इस टूल को झुकाने, घुमाने और मोड़ने के लिए इस्तेमाल करें। सिर्फ़ इन पॉइंट्स पर क्लिक और ड्रैग करें। इस तरह। ये देखिए, हमने दाढ़ी को रिस्टोर कर लिया है।
मैं ब्रश साइज़ बढ़ाकर और घटाकर कुछ अतिरिक्त हिस्सों को सिर्फ़ रीटच कर रहा हूँ। देखिए, दीवार का ये वाला हिस्सा, मैं इसे ठीक करने के लिए क्लोन स्टैम्प टूल का इस्तेमाल करूँगा। अब क्रॉप टूल का इस्तेमाल करके मैं तस्वीर का अनचाहा हिस्सा निकाल दूँगा। वाह, वह गायब हो गया। अगला चरण मैली दाईं बाह को टचअप करने का है। इसे पहले किए गए तरीके से ही रिस्टोर करें। अब मैं क्रॉप टूल सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद उस हिस्से को सिलेक्ट करूँगा जिसे मैं क्रॉप करना चाहता हूँ और फिर एंटर पर क्लिक करूँगा। अब रीटचिंग का काम लगभग पूरा हो गया है। चलो, अब मैं रंगों के साथ खेलता हूँ। सबसे पहले पगड़ी। मैं पूरी पगड़ी को सिलेक्ट करने के लिए लासो टूल इस्तेमाल करूँगा और न्यू लेयर जोड़ूँगा जिसका नाम टर्बन होगा। मैं मनचाहा रंग पाने के लिए यू अथवा सैचुरेशन और लाइटनेस स्लाइडर्स को एडजस्ट करूँगा।
अब मैं ब्राइटनेस और कंट्रास्ट एडजस्ट करता हूँ। तो अब ये हो गया। क्या आपने ध्यान दिया? हमने इस प्रक्रिया में बहुत सारी लेयर्स बनाई हैं। आइए एक फोल्डर बना लें ताकि हम इन सभी लेयर्स को ग्रुप कर सकें। मैं लेयर टैब के निचले हिस्से में स्थित क्रिएट अ न्यू ग्रुप पर क्लिक करता हूँ। अब मैं बैकग्राउंड को छोड़कर बाकी सभी लेयर्स को सिलेक्ट करता हूँ और उनको ग्रुप वन के अंदर ड्रैग कर लेता हूँ। इन सभी लेयर्स को एक साथ मर्ज कर दें। मैं लेयर फिर मर्ज ग्रुप पर जाता हूँ। ग्रुप वन की सारी लेयर्स अब एक ही लेयर में मर्ज हो गई है। आप जानते हैं, अब मैं कुछ भागों को टचअप करने वाला हूँ। आखिरी बार इस तरह देखने पर तो ये तस्वीर ठीक लग रही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यदि आप इसे प्रिंट करेंगे तो प्रिंटआउट पर छोटे छोटे दाने या छेद दिखाई देंगे। हम इन दोनों को नॉइस कहते हैं। मैं फ़िल्टर, फिर नॉइस, फिर रिड्यूस नॉइस पर क्लिक करता हूँ। स्क्रीन पर नॉइस रिडक्शन की प्रगति दिखाने वाला एक अंतिम पॉपअप आएगा।
अब जब नॉइस कम हो गया है, मैं एक अन्य फ़िल्टर इस्तेमाल करने वाला हूँ। इस बार ये तस्वीर के सफ़ेद शेड्स को गाढ़ा बनाने के लिए है। अब देखिए तस्वीर कैसी दिख रही है। अंततः फ़ोटो की रीटचिंग पूरी हो गई है। बैकग्राउंड लेयर की आँख पर क्लिक करने से मुझे ओरिजिनल और रीटच की गई फोटोग्राफ में साफ़ अंतर दिखता है। अब मैं फ़ाइल को PSD और JPEG दोनों फॉर्मेट्स में सेव करता हूँ।